राम को आने लगी उबासी चेहरे पे सब के छा गई उदासी चुटकी बजावे हनुमार के मची गया हंगामार सुनो सेवादारी से कभी किसी को दूर मत करना किसी को दर्बार में ला नहीं सकते तो उसको ये मत कहना कि दर्बार में कुछ नहीं मिलता उसको कहना भाई आज मेरी मोटर साइकल पे दो ही बैठ सकते हैं एक मैं और मेरा यार बाबा को बोल कि मुझे मारुति ये धंडड़ या गाड़ी दे दे तो तेरा यार भी बिठा के लिए होंगा यार क्या बात करता है सेवादारी से दूर मत करना कभी किसी को जब राम जी का राज भी शेख होने लगा तो सीता माता लक्षमन जी भरत शत्रुगन सबने निर्ने किया कि एक आदमी को राम जी से दूर करना है किसको बड़े खुराबाती आदमी को हनमान जी को दूर करना है जो सच्चा सेवक होता है ना आप अगर सच्चे शाम प्रेमी हो और अगर खाटू पहुँच गए तो मेरा बात याद रखना कि मंदिर के दरवाजे बंद होने के बाद भी बार खड़े हो जाना दरवाजे जो लकडी के होंगे शीशे के हो जाएंगे और अंदर का शाम नजरा जाएगा अगर सच्चे शाम प्रेमी हो गए यही बात हनमान जी के साथ सबने का हनमान जी कोई ऐसी ड्यूटी लगा दो कि हनमान जी राम जी के नजदी की दो तिन मिनट के लिए है तो ड्यूटी मिली जब भी राम जी उबासी ले उबासी मतलब यानिंग अंग्रेजी में और उसका दूसरा मतलब होता है जमाई समझ गे ना ठीक है बने बने तो बने जब भी उबासी ले तुम चुटकी बजा देना अब हनुमान जी ने समझा कि राम जी कोई मशीन तो है नहीं वो तो कभी भी उबासी ले सकते यह तो नहीं शाम कोई लेंगे तो हनुमान जी राम जी की छट पे बैठ गए और छट पे बैठ के चुटकी पे चुटकी बजाए और उनकी चुटकी का चकर में राम जी का मुँख खुला खुला रह गया बंदी नहीं हो पए ना कुछ खा पाए ना कुछ बोल पाए ना कुछ हो पाए तो जब जब हनुमान जी की चुटकी में इतनी जान है तो कहीं घोटा उठा लिया तो पाकिस्तान तो अपने आपी ठूब देंगे राम को आने लगी उबासी, चहरे पे सब के छागई उदासी, चहरे पे सब के छागई उदासी, ताली नहीं बजा नहीं, दोनों हाथ उठाके, चुटकी बजावे हनुमा, ये मच्छी गया हंगामा एक बार कैमरा घुमादा जारा सब की तरह में दोना हाथ उठाके, जैसी आराम बोलो, जैसी आराम बोलो, फھیर दूजे का बोलो, खाना और पिना छुटा रातों को सोना छुटा कैसा ये रोग लगा सबका है धीरत छुटा राम दुखी है दुखी है सारे राम का संकट कोई न टारे तो जिसने संकट काटना है वो क्या कर रहा है तालीरैं मजानें इन फिलकुल भी दोना हाथ उठाके चुटकी बजा वे हनोमान चुटी की कई बार आप देखते हो कि बच्चा बिल्बूर ठीक होता है लेकिन आचानक पता नहीं तब्यद भिगड़ जाती है कोई गोली भी काम नहीं करती कोई दवाई काम नहीं करती फिर ध्यान आता है कि कोई गल्ती हुई होगी है ना अगर जीवन में कोई गल्ती हुई भी है उन सब गल्तियों को माफ करते हैं बजरंग बली हे बालाजी महराज आपके चर्णों में पहली अरजी जो उठाएं दोनों हाथ उनके काम बनाँ देना हथो हाथ और जो बजाएं ताली बारा महिने मनाएं दिवाली और जो लगाएं जेकारा उनका बनना सहारा बोलो साला सरिधाम के जिनको भक्ति की बिमारी होती है ना उनका कोई लाज नहीं होता आज किर्तन से आने से पहले आपको घरवालों ने छेडा होगा अभी तो गए थे इसका तो काम है ये तो रोज आएगा तुम रोजी जाओगे क्या दक्तर अर्वैद आए रोग पकड़ना पाए दुनिया को लगता है हमें शाम नाम की बिमारी है हमें बिमारी नहीं भगतो हम पे चड़ी नाम की खुमारी है दक्तर अर्वैद आए रोग पकड़ना पाए दुनिया कैसा ये रोग लगा कोई समझना पाए इंसान को बिमारी हो तो भगवान ठीक कर दे भगवान मिमार हो जाए तो कौन ठीक करे बोले यू लक्षमन लाओ हनुमान को ये लाइन आपको बानी पड़ेगी हनुमान जी को सबसे प्यारी लाइन है बोले यू लक्षमन लाओ हनुमान को वो ही बचाएंगे भईया के प्राण को लेकिन वो क्या कर रहे हैं? हाँ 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 चुटकी बाजावे हाथ नीचे एक मौका और देता हूं देखता हूं सबसे पहले हाथ किसका उड़ता है? ऐसे नहीं बोले यू लक्षमन लाओ हनुमान को वो ही बचाएंगे भईया के प्राण को और वो क्या कर रहे हैं? चुटकी बाजावे चुटकी बाजावे हनुमान के मच्छी का या हंगा माँ ये रायगड भी जड़ा ताली वजा के ये बाद दुटकी मजावे हनो माँ के मच्छी का या हंगा माँ के मच्छी का या हंगा मेरा ताली वजा के मच्छी का या हंगा ताली वजा के ये बाला जी महाराज की कि ये पर्ची मिल रही है ये बाबा इनको इस लायक बनाना कि ये पूरी पूरी फुलाइट लेके जाएं तरे दरवार में कि यारा बारा से बात नहीं बनेगी राइपूर से चलो जैपूर जैपूर से रिंगस को एक मोड आएगा जो सीधा खाटू जाएगा पहले जैसी आराम बोलो मद्यपरदेश में एक गाओं है मैं नाम नहीं लूँगा लेकिन उस गाओं में सारे घर सनातनियों के हैं और उन्होंने बाहर बोड लगा दिया गाओं के इस शहर के अंदर इस गाओं के अंदर वो ही आए जो रामता हो और वहां के विधायक को भी बता दिया कि वोटे सारी तेरी हैं लेकिन यहां कोई दूसरा नहीं आना चाहिए भगवा लगा दिया घर के उपर बोले जब समान खाने का मिलेगा ही नहीं तो रहेगा कैसे हम तो आलू में तिन-तिन महीने निकाल दें उनका नहीं गुजारा होता उनका नहीं गुजारा होता हम तो हरी सबजी में निकाल दें भगवान ने भिंडी दिये भिंडी महिने में तीन बार उख जाती है दो बार उख जाती है तोड़के भी हम वो है जो गाए को पूझते हैं और वो वो है जो गाए को खा जाते हैं किसी मनुश्य को वो भी तो जानवर क्या इंसान नहीं होता अपने आपको सनातरी कहते हो तो सनातरी होने का फर्ज भी अदा करो होने का फर्ज अदा करो घर के छट पे राम जी का धंडा किस-किस के लगा है तीन फाइदे हैं जंडे के पहला फाइदा जंडे उनके लगते हैं जो विजेता होते हैं हारे हुआ के नहीं लगते हैं दूसरा फाइदा जंडा जब फैरता है कैसे फैरता है थपड कैसे पड़ता है वो जंडा बताता है इधर मत देखना गंदी नजर से पड़ेगी और तीसरा फाइदा जब घर के आगे से कोई निकलेगा तो उसको पता लग जाएगा थोड़ा अदम से निकलो ये घर वही है जिसने अयोत्या में राम का मंदिर बनवा दिया और ताशी हुई अयोत्या हुई अब मतुरा की बारी है क्यों कि तैयार हो गए भगवा धारी है एक बार भाईया आप खड़े हो जाओ क्या बात है ताली बज़े ताली बज़े पहले जैशीरी राम बोलो मेरे भाईयो एक मिनट और खड़े हो जाओ देखो जरा ध्यान से रंग वो भी है और रंग ये भी है लेकिन उस रंग की क्या बात है प्यार दाबार भाईयो चार-चाल हजार रुपे की शर्ट लाओ बढ़िया है लेकिन एक तीन सो रुपे भगवा कुर्ता भी सिल्वा के रख लो जब भी त्योहार आए तो गली में निकला करो हजार-दो-हजार पता लग जाए इस गली में भी कोई रहता है पहले जैशीरी राम बोलो पहले जैशीरी राम बोलो पहले जैशीरी राम बोलो पहले जैशीरी राम बोलो पहले जैश इधर ले गुमा के कैमरा दिखा दो दुनिया को 36 गड़ ऐसे ही सबसे बढ़िया नहीं यहां राम बसते हैं सीने में बसते हैं और ठपे की जुर्थ पड़ेगी तो ठपा लगा के भी दिखाएंगे लेकिन राम के हैं यह बन कर दिखाएंगे यह बन कर दिखाएंगे